ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, ओम गणपति Samadhan यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हम आज बात करने वाले हैं 25 अगस्त बुधवार आज के mithun Rashifal के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीज़ों से फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, और साथ ही इनका बिजनेस और व्यवसाय कैसा रहेगा, कैरियर कैसा रहेगा, घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी LOVE लाइफ कैसी रहेगी, और साथ ही स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बेहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे। दोस्तों, वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन की बेल को भी दबाएं, जिससे आप तक समय समय पर नई नई महत्वपूर्ण वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आज का दिन। पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने वाला है। आप अपना लक्ष्य निर्धारित करने के लिए कोई नई योजना बनाएंगे। जी हाँ दोस्तों, थोड़ी सी मेहनत करके आप अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर लेंगे। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। व्यवसायिक कार्यों के लिहाज से दिन बेहतर रहेगा। आप हर कार्य को धैर्य और समझदारी से पूरा कर लेंगे। ऑफिस में बेहतर तालमेल बना रहेगा। जी हाँ दोस्तों, ऑफिस का बढ़िया माहौल आपको खुश कर देगा। आपकी मेहनत रंग लाएगी। अचानक नए स्रोतों से धन का आगमन होगा। किसी पुराने मित्र से मिलकर आपका मन अति प्रसन्न होगा। आपके सभी काम बनते नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, आज कोई शुभ समाचार मिलेगा। पारिवारिक मामलों को लेकर आपको थोड़ी राहत मिलेगी। भाई बहनों के साथ आपके रिश्ते बेहतर होंगे। जीवन साथी आपकी बातों से प्रभावित हो जाएंगे। बिजनेस के मामलों में थोड़ा उतार चढ़ाव होने के बावजूद आपका बिजनेस अच्छा रहेगा। जी हाँ दोस्तों, अब कुछ नए काम काज आपके सामने आएंगे, जिनके लिए आपकी मुलाकात कुछ जरूरी लोगों से भी हो सकती है। कोई शुभ समाचार मिलने से आपका मन प्रसन्न रहेगा। जी हाँ दोस्तों, घरेलू समस्याओं को शांतिपूर्वक ढंग से सुलझाने में आप सफल रहेंगे। सरकारी नौकरी से जुड़े लोगों को अच्छी खबर मिलेगी। उच्च अधिकारियों से सहयोग मिलेगा। घर परिवार में स्थिति अनुकूल बनी रहेगी। जी हाँ दोस्तों, परिवार वालों के साथ हंसी खुशी के पल आप बिताएंगे। आपका आर्थिक पक्ष पहले से मजबूत होगा। अब छात्रों को अपने गुरुओं से कुछ नया सीखने का मौका मिलेगा। कॉमर्स और साइंस के विद्यार्थियों को शिक्षकों का पूरा पूरा सहयोग इस समय प्राप्त होगा और उन्हें कैरियर में आगे बढ़ने के बेहतर मौके भी मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ विद्यार्थी अपनी प्रतियोगिताओं में सफलता हासिल करेंगे। अपने माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अब आपके स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं इस समय समाप्त हो जाएंगी। संतान सुख आपको मिलेगा। घर में सुख शांति बनी रहेगी। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए आज क्या नेगेटिव रहेगा? इस समय किसी भी अनजान व्यक्ति से कोई संपर्क ना रखें। इससे आपके मान सम्मान को ठेस पहुंच सकती है। कभी-कभी छोटी सी नकारात्मक बात पर क्रोधित हो जाना आपके बनते कार्यों को बिगाड़ेगा। अपने व्यवहार को संयमित रखना भी आपको आवश्यक है। आपकी LOVE लाइफ कैसी रहेगी? पति और पत्नी के बीच रोमांटिक संबंध स्थापित होंगे। इससे आपसी संबंध बेहतर होंगे। जीवन साथी से आपका पूरा पूरा सहयोग मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। जीवन साथी को कोई लाभ भी प्राप्त हो सकता है। जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। ऐसे रिश्ते जो अलग से हैं और कोई बात नहीं हो पाई है तो ऐसे रिश्तों को छोड़कर आगे बढ़ना ही सही है। आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा? स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं आज समाप्त हो जाएंगी, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। कोई सर दर्द या हाथों में दर्द की समस्या परेशान कर सकती है। वर्तमान परिस्थितियों में लापरवाही बरतना ठीक नहीं होगा, इसलिए स्वस्थ रहने के लिए नियमित योग करें, प्राणायाम करें, व्यायाम करें और अधिक स्वस्थ रहें। दोस्तों, आज आप ये उपाय अवश्य करें, गौमाता को हरा चारा खिलाएं या गौशाला में हरा चारा दान करें और साथ ही श्री गणेश भगवान को हरी दूर्वा अर्पित करें और 108 बार इस मंत्र का जाप करें, ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः। इस प्रकार उपाय करने से भगवान श्री गणेश अत्यंत प्रसन्न होंगे और आपकी मनोकामनाएं शीघ्र पूरी होंगी। दोस्तों, आपको भगवान श्री गणेश का आशीर्वाद प्राप्त हो। कमेंट में जय गणेश अवश्य लिखें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ और मंगलमय हो।